फसल पीमा योजना सरकार द्वारा दुखी और पीडित किसानों को लूटना का एक और धंग एक और तरीका अभी मैं परसो न्यूज में देख रहा था तो उस न्यूज में था कि बेंट ने फसल पीमा के नाम पर एक करोड किसानों के 990 रुपे के हिसाब से पैसे काट लिये उनके खाते में से उन्हें बिना बताए तो 990 करोड रुपे काट लिये गए ये जितने भी फसल पीमा की योजनाय हैं इनसे 1000 करोड रुपे इखटे होते हैं और वो जो पीमा कंपनिया हैं जो निश्य तुप से बड़े बड़े उद्योग पती घरानों की द्वारा चलाई गए बीमार कंपनिया हैं उनके माध्धम से ये पैसा इखटा कर लिया जाता है और जब किसान को देने का मका आता है तो कभी किसी को 51 रुपे किसी को 100 रुपे कहीं किसी को 2 रुपे कहीं किसी को 1 रुपिया कहीं किसी को 500 रुपे कहीं 1000 रुपे जो उसकी फसल बरबाद होती है जो उसे फसल में रुकसान होता है चाहे वो कपास की फसल हो चाहे वो गहों की फसल हो या किसी भी तरह की फसल हो और उनके प्रीमियम का पैसा काटने से पहले किसानों से पूछा भी नहीं जाता, तो ये फसल बीमा योजना जो है, वो किसानों को लूटने के लिए एक और नया हतकंडा सरकार की तरफ से है, मेरा मानना यह है कि जितना पैसा किसानों से ये कलक्ट किया जाता है, एकटा किया कि सरकार 5,000, 2,000 या 10,000 करोड रुपया सरकारी जो बजट में से होता है उसमें से निकाल के रखे कि ये किसानों की आपातिस्थिमा अगर फसल खराब होती है उसके लिए पैसा रखा जाएगा और उसमें से उसका जितना नुकसान होगा इस पैसे से उसकी भरपाई की अरे अगर आप कुछ दे नहीं सकते तो कम से कम उस लूटे पिटे गरीब भुकमरी के कागार पर पहुँचे हुए किसान से कुछ लो तो मेट उसे लूटो तो मत अगर उसे दे नहीं सकते तो मेरा तुसरफ इतना ही है कि ये जितनी भी फसल बीमा योजना है ये जितनी ज लेड़ा गर कर रही है अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंजी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूतें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले